हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने techno pova 5 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन को ना factory reset कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को factory reset करने का तरीका मैं आपको बताऊँगा और ये भी बताऊँगा कि factory reset करने से पहले आपको किन बातों का ध्यान रखना है, ठीक है। तो चलिए पहले तो फ़ोन को factory reset करते हैं। factory reset करने के लिए मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको ये सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में आपको factory reset लिखना है। factory reset या फिर रीसेट भी लिखेंगे तो भी आपका यहाँ पे नीचे शो हो जाएगा, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर जो है रीसेट लिख देते हैं। तो आपको जो है ना इस तरीके से नीचे ये ऑप्शन शो होता है erase all data factory reset का, इसे आपको टैप कर लेना है, ठीक है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लगा, factory reset का ये ऑप्शन दोबारा टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप कर देना, ठीक है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा, ठीक है। आपका फोन का अंदर का जो सॉफ्टवेयर है एकदम नया हो जाएगा। जैसा आप दुकान से फोन खरीद के लाते हैं ना, वैसा एकदम अंदर से सॉफ्टवेयर बिल्कुल नया हो जाएगा, ठीक है ना। आपकी जितनी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन जो भी होगी वो सारी की सारी डिलीट हो जाएगी और जो भी आपका फोन में डेटा है वो सारा का सारा डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है ना अपने मोबाइल फोन को factory reset कर सकते हैं। अब मैं आपको ये समझा देता हूँ factory reset करने से पहले किन बातों का ध्यान रखना है। देखिए दोस्तों, आपको पहली बात ही ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है ना, सारा का सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए, ठीक है ना, या फिर आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी जो होती है, जो लॉगिन है आपके फोन में, और उ, उ, उसको नोट करके रखना है और जीमेल आईडी का पासवर्ड भी आपको नोट करके रखना है, ठीक है, ताकि आप जीमेल आईडी को दोबारा से अपने फोन में लॉगिन कर पाएंगे। देखिए दोस्तों, मैं आपको बता रहा था कि अगर आपका मोबाइल फोन दूसरा कोई फ़ोन नहीं है जिसकी वजह से आप डेटा ट्रांसफर नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको अपने फ़ोन में डेटा का, अपने फ़ोन का जो जितना भी डेटा है उसका बैकअप कैसे लेना है। देखिए बैकअप लेने के भी फायदे होते हैं, मैं आपको बताता हूँ। देखिए पहले मैं आपको ये बताता हूँ बैकअप कैसे लेना है। देखिए मैं आपको एक ऐप के बारे में बताऊँगा, बाकी सभी ऐप में वही सेम प्रोसेस होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एग्जाम्पल के लिए फ़ोन की गैलरी को ओपन करता हूँ। गैलरी में देखिए राइट साइड की टॉप पर प्रोफाइल पिक्चर है, इसे टैप करना है। अब देखिए बैकअप लेने से पहले आपको इंटरनेट चालू कर लेना है। बैकअप लेने के लिए इंटरनेट की जरूरत पड़ती है। अब देखिए यहाँ पर ये बैकअप इस ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने बैकअप ये ऑफ कर रखा है यहाँ पे, ठीक है, इस ऐप का। तो यहाँ पर आप नीचे टर्न ऑन बैकअप देख रहे हैं, इस ऑन का बटन को टैप करके अगर आप ये फोन की गैलरी का अगर <coughs> बैकअप ले लेना है, ठीक है ना, ये ऑन का बटन टैप करके। इसी तरीके से आपको जो है सिंपली तरीके से आपको सभी ऐप्स का बैकअप ले लेना है जिस जिसमें आपको बैकअप सेटिंग मिल जाती है, ठीक है ना। तो दोस्तों यहाँ पर जो है ना बैकअप लेने का फायदा देखिए क्या होता है। देखिए अगर आपने बैकअप ले लिया ना सभी ऐप्स का अपने फ़ोन के डेटा का, तो इसके बाद क्या होगा कि आप अपने फ़ोन को जब factory reset कर देंगे ना, factory reset करने के बाद आपका डेटा तो डिलीट हो जाएगा, लेकिन आपने जो जीमेल आईडी पहले से लिख के रखी हुई है अपने फ़ोन की, वो वही जीमेल आईडी अगर आप दोबारा से अपने फ़ोन में लॉगिन करेंगे ना, तो आपका सारा डेटा आपके फ़ोन में वापस आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये आप बैकअप लेने का ये फायदा हो जाता है, ठीक है ना। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है अपने मोबाइल फ़ोन को factory reset कर सकते हैं, ठीक है।